सो आज के इस Figma tutorial में हम लोग क्रिएट करेंगे ये concept website design for Nike. अब ये tutorial स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात क्लियर कर दूं कि ये वीडियो देखने से पहले आपको एक Figma का बेसिक नॉलेज होना इंपॉर्टेंट है। इन केस अगर आपको Figma नहीं आता तो मैं सजेस्ट करूंगा कि आप मेरा learn Figma in 20 minutes वाला वीडियो पहले जाके देखो और फिर इस वीडियो को देखना, ताकि आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ पाए, ताकि आपको एक बेसिक टूल्स वगैरह का आइडिया आ जाए और फिर आके आप ये वीडियो देखना, क्योंकि ये थोड़ा सा एडवांस होने वाला है। क्योंकि आज का ये पूरा जो डिज़ाइन है ये मैं आपको ब्रेकडाउन मेथड के थ्रू एक्सप्लेन करूंगा। मतलब कि छोटी-छोटी चीज़ें जैसे लेयर कैसे क्रिएट करते हैं, टेक्स्ट कैसे ऐड करते हैं, ये सब मैं इसमें कवर नहीं करूंगा, क्योंकि अगर मैं स्टेप बाय स्टेप हर एक छोटी चीज़ बताने बैठूँ तो ये वीडियो एक घंटे से भी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। इस वीडियो में हम स्पेशली फोकस करेंगे कंसेप्ट और एलिमेंट डिजाइनिंग पर। सो बहुत मज़ा आने वाला है। बहुत सारी नई चीज़ें और प्लगइन्स के बारे में मैं आज आपको ये वीडियो में बताने वाला हूँ, तो बहुत मज़ा आएगा। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पर शुरू करने से पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर देना, मुझे कॉमेंट करके भी ज़रूर बताना कि क्या आपको मेरे Figma tutorials अच्छे लगते हैं या नहीं, और क्या मुझे और Figma tutorials बनाने चाहिए या नहीं। तो अब चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ऑलराइट, तो यहाँ पर है हम लोग Figma के अंदर और ये है हमारा पूरा डिज़ाइन। अब मैं सारी चीज़ें हाइड करके आपको एक एक चीज़ बताता हूँ कि मैंने कैसे कौन सी चीज़ बनाई है। तो यहाँ से मैं पहले तो सारी चीज़ें जाके हाइड कर दूँगा। हम लोग सिर्फ बैकग्राउंड पे, अ, जो है वो फोकस करेंगे कि हमने ये जो अच्छा सा ग्रेडियंट बैकग्राउंड है ये कैसे बनाया है। तो सबसे पहले तो मैंने एक फ्रेम बनाया। अब जिनको नहीं पता फ्रेम कैसे बनाते हैं, आपको बस फ्रेम टूल सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको बहुत सारे प्रीसेट्स मिल जाएंगे। तो मैंने जो प्रीसेट लिया था वो है ये डेस्कटॉप वाला, बस इस पर क्लिक कर देना है। और मुझे स्पेसिफिकली पसंद है राउंडेड कॉर्नर्स, तो मैं सबसे पहले तो इसका कलर चेंज कर लेता हूँ ब्लैक, एंड जो कॉर्नर्स है उसको मैं थोड़ा सा राउंडेड कर दूंगा कुछ ऐसे, दिखने में थोड़ा प्रेजेंटेशन बेटर लगता है। और फिर यहाँ पर जाकर हम सिलेक्ट करेंगे एलिप्स और, अ, मेक श्योर करना है कि वो सिलेक्ट हो। यहाँ पर मैं शिफ्ट होल्ड करके परफेक्ट सर्कल बना लूँगा, यहाँ पर सेंटर में प्लेस कर देंगे और ऑल्ट क्लिक करके कुछ डुप्लीकेट्स मैंने बस यहाँ पर इस तरीके से रैंडमली प्लेस कर दिए थे। मेक श्योर करना है कि ये ऐसे फ्रेम के बाहर ना चले जाए, फ्रेम के अंदर ही रखना है। एंड फिर इसके ऊपर मैं एक रेक्टेंगल शेप ऐड करूँगा, इस तरीके से बड़ा सा एक शेप हम लोग क्रिएट कर लेंगे। इसका कलर भी हम लोग ब्लैक ही रखेंगे, बट इसकी जो ओपेसिटी है वो काफ़ी कम कर देंगे, अराउंड 12%। एंड फिर जाएंगे इफेक्ट्स में, प्लस पे क्लिक करेंगे और सिलेक्ट करेंगे बैकग्राउंड ब्लर, और इस पे क्लिक करके जो बैकग्राउंड ब्लर है उसकी इंटेंसिटी हम काफ़ी ज़्यादा हाई कर देंगे, like let's say around 350।
तो हमें कुछ इस तरीके का ये ब्लर देखने मिल जाता है। एंड फिर हमें क्या करना है, ये जो एलिप्स हमने पहले बनाए थे इनकी जो ओपेसिटी है वो हम कम कर देंगे कुछ ऐसे, तो हमें कुछ हाईलाइटेड स्पॉट्स देखने मिल जाता है। अब यहाँ पर आपको वीडियो में कंप्रेशन की वजह से कलर बेंडिंग्स दिख रहे होंगे, बट जब आप इसे Figma में बनाओगे तब आपको कोई भी कलर बेंडिंग्स नहीं दिखने मिलेंगे। Figma की ये चीज़ बहुत अच्छी है कि जब भी आप ग्रेडियंट्स वगैरह के साथ काम करते हो तो कलर बेंडिंग्स बहुत ही रेयरली आते हैं, और आते भी हैं तो अगर आप नॉइज़ डालोगे तो वो भी चले जाएंगे, जबकि फोटोशॉप पे तो भाई कलर बेंडिंग्स भर भर के फ्री में मिलते हैं। तो इसी तरीके से मैंने ये जो बैकग्राउंड है ये बनाया था। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि इन केस अगर आपको ये जो सर्कुलर शेप्स हमने लिए हैं वो नहीं लेके कुछ रैंडम शेप्स लेने हैं तो उसके लिए भी एक फ्री प्लगइन आता है Figma में। तो आपको बेसिकली राइट क्लिक करना होगा, जाना होगा प्लगइन्स में और फाइंड मोर प्लगइन्स में जाके इस प्लगइन को ढूंढना पड़ेगा। बट क्योंकि मैंने ऑलरेडी ढूंढ के इंस्टॉल किया हुआ है, मैं जाऊँगा सेव्ड प्लगइन्स में और आपको मिल जाएगा ब्लॉब्स। अब यहाँ पर ये जो प्लगइन्स है वो बेसिकली रैंडम ब्लॉब्स इस तरीके से क्रिएट करता है। आप चाहिए तो कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ा सकते हो, कुछ ऐसे यूनिकनेस थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हो। एंड बेसिकली ये आपको रैंडम शेप्स दे देगा और अगर आपको अच्छा लगता है वो शेप आप इंसर्ट कर लो। एंड फिर आप सर्कल शेप्स की जगह पे ऐसा रैंडम शेप्स भी यूज़ कर सकते हो। मैंने तो सर्कुलर शेप्स ही यूज़ किया है अभी के लिए, but this is an option which is very very nice. तो अभी के लिए मैं ये सब डिलीट कर देता हूँ। सिर्फ फ्रेम हम रखेंगे, मैं फ्रेम सेलेक्ट करके थोड़ा सा यहाँ पर इसे मूव कर लेता हूँ, ठीक है। तो इसी तरीके से मैंने ये जो सिंपल बैकग्राउंड है वो क्रिएट किया था। एंड फिर मैंने डिवाइडर्स ऐड किए थे। ये जो आप कंपोनेंट्स देख रहे हैं ये एनग्रेव्ड वाली फीलिंग देते हैं। जब हम किसी भी पेन को किसी पेपर में कैसे दबा के लिखते हैं तो वो एनग्रेव हो जाता है। तो उस तरीके का लुक देने के लिए मैंने एक बहुत ही सिंपल टेक्निक यूज़ की है। मैंने बेसिकली लाइन बनाए और एक लाइन का कलर रखा है ब्लैक और एक लाइन का कलर रखा है ग्रे, और इन दोनों को एकदम पास चिपका के एक एक पिक्सल से लगा दिया है और सिंपली इस तरीके से प्लेस कर दिया है, जिससे हमें एक अच्छा सा डिवीजन मिल जाएगा डिज़ाइन में। फिर मैंने क्रिएट किया ये menu section which is the simplest section, मतलब सिर्फ एक नाइकी का लोगो ऐड कर दिया, टेक्स्ट ऐड कर दिया। यहाँ पर जो भी मेन्यू सेक्शंस में आपको टेक्स्ट ऐड करना है, जैसे अबाउट सेक्शन है, homepage है, अगर वो सब भी है तो आप वो सब डाल सकते हो। और जो फॉन्ट मैंने यूज़ किया है वो है Inter, one of my favourite font. आप अलग-अलग फॉन्ट के साथ मतलब डिज़ाइन बना सकते हो। एंड फिर यहाँ पर बस बेसिक शेप्स यूज़ करके ये जो सर्च का लेआउट है या बटन है वो मैंने बनाया है। और आइकन्स के लिए मैंने फिर से एक फ्री प्लगइन यूज़ किया है। राइट क्लिक करके मैं प्लगइन्स में जाऊँ तो सेव्ड प्लगइन्स में मुझे मिल जाएगा। दो प्लगइन्स मैं यूज़ करता हूँ आइकन्स के लिए, one is this material design icons और my favourite is feather icons. तो इस पर अगर मैं क्लिक कर दूँ यहाँ पर बहुत सारे आइकन्स हमें मिल जाएंगे। तो अगर मुझे फॉर एग्जांपल सर्च वाला आइकन चाहिए तो मैं यहाँ पर डाल दूँगा सर्च और ये मिल जाता है सर्च वाला आइकन। अगर मुझे कार्ट वाला चाहिए तो कार्ट, और ये मिल जाता है हमें कार्ट वाला आइकन। तो इसी तरीके से ये जो आइकन्स है मैंने इसमें ऐड किए हुए हैं और सिंपल है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। मतलब एज अ beginner अगर आप देखो तो हो सकता है आपको थोड़ा सा डिफिकल्ट लगे, बट यार बस इस पर बस टेक्स्ट ड्रैग एंड ड्रॉप किया है, शेप ड्रैग एंड ड्रॉप किया है, बस उतनी ही चीज़ें हैं। एंड फिर जो भी हम मेन्यू के पेज पर है उसे हाईलाइट करने के लिए मैंने एक सिंपल सा शेप यहाँ पर ऐड कर दिया है ताकि पता रहे नेविगेट करते हो कि हम कौन से पेज पर है अभी। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं बट बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है ui designing में। फिर सबसे इंटरेस्टिंग जो सेक्शन है वो है हमारा ये मिड सेक्शन। इसमें मैंने कुछ बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें की है एंड I hope आपको भी इसमें बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा। जैसे ये शू का जो इमेज है इसमें मैंने बहुत सारी चीज़ें की है। अब हाँ, ये चीज़ें मुझे बहुत लोग पूछते हैं कि मैं ये शूज़ के पीएनजी इमेजेस कहाँ से डाउनलोड करता हूँ। तो मैंने पहले भी अपने एक वीडियो में बताया था, मैं फिर से बता देता हूँ। आपको क्या करना है, आपको जाना है कोई भी ई कॉमर्स वेबसाइट पे, जैसे फ्लिपकार्ट हो गया, अमेज़ॉन हो गया, या तो नाइकी का ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाओ। वहाँ पर आपको शूज़ के हाई क्वालिटी इमेजेस मिल जाएंगे। पीएनजी नहीं होंगे, वो बैकग्राउंड होगा, मतलब वाइट या ब्लैक बैकग्राउंड होगा। आपको पेन टूल से सिलेक्ट करके उसको प्रॉपरली कट आउट कर देना है। मैं वही करता हूँ जिससे मुझे शार्प कटआउट मिलता है पीएनजी वाला। क्विक सिलेक्शन वो सब मत यूज़ करना। मैं मैं आपको सजेस्ट करूँगा अगर आप कोई हाई क्वालिटी मतलब क्लाइंट वगैरह के लिए अगर आप डिज़ाइन बना रहे हो तो पीएनजी कटआउट करने के लिए पेन टूल ही यूज़ करना। तो अब ये मैंने कैसे बनाया, सबसे पहले तो ये सिर्फ मैंने इमेज नहीं लिया है, मैं अभी के लिए तो पहले तो इस इमेज को इस आ, क्या बोलते हैं फ्रेम पर ऐड कर देता हूँ। तो यहाँ पर कहाँ गया यार मेरा इमेज, यहाँ मिड सेक्शन यहाँ पर होगा, ठीक है। तो मैं इसका एक डुप्लीकेट ले लेता हूँ, ऑल्ट होल्ड करके यहाँ पर मूव कर दूंगा। आप देख सकते हो ये शूज़ के इमेज में और ये शूज़ के इमेज में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ऐसा लग रहा है कि इसको मैंने फ़ोटो शूट करके थोड़ा सा रीटचिंग वगैरह किया है और ये काफ़ी फ्लैट है। तो ये मैंने कैसे किया, ये बहुत ही सिंपल है और बहुत ही इंटरेस्टिंग टेक्निक है एक हल्का फुल्का सा कलर करेक्शन करने के लिए किसी भी ऑब्जेक्ट को Figma के अंदर। तो मैंने क्या किया, सबसे पहले तो ये है मेरा शूज़ का पीएनजी इमेज, यहाँ पर आप देख सकते हो। ये कौन सा रेक्टेंगल है मेरे भाई, ओके ये ये वाला रेक्टेंगल है, ओके। फिर इसका मैं एक डुप्लीकेट ले लूँगा, कंट्रोल सी कंट्रोल we, जिससे इसी इमेज के ऊपर और एक इमेज कॉपी पेस्ट हो जाएगा। फिर मैं क्या करूँगा, यहाँ पर जाके सिलेक्ट करूँगा एलिप्स टूल, एक शेप बना लेंगे कुछ ऐसे, एंड फिर मैं इसे रोटेट कर दूंगा शूज़ के एंगल पर कुछ इस तरीके से। ऑल राइट, एंड यहाँ पर जाएंगे इफेक्ट्स में और ऐड करेंगे एक लेयर ब्लर। फिर यहाँ पर जाकर इसका जो इंटेंसिटी है ब्लर का वो मैं काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दूंगा कुछ ऐसे, एंड इसे मैं यहाँ पर इस तरीके से प्लेस कर दूंगा। फिर इसे सेलेक्ट करेंगे और शूज़ को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जाकर हम कर देंगे यूज़ एज मास्क। तो अब क्या हो जाता है कि अगर मैं इस एलिप्स को सेलेक्ट करूँ, मैं इस तरीके से हाईलाइट ऐड कर सकता हूँ इस शूज़ के अपर सेक्शन में, और जो ब्लर है उसकी इंटेंसिटी मैं थोड़ी बढ़ा दूंगा, अराउंड 300 पर सेट कर देंगे। और फिर मैं इसे जैसे भी चाहूँ मूव कर सकता हूँ, मुझे जितनी भी इंटेंसिटी चाहिए मैं दूर या पास लेके आ सकता हूँ कुछ ऐसे। फिर ऑल्ट होल्ड करके मैं और एक डुप्लीकेट लूँगा और यहाँ पर प्लेस कर दूंगा। इसे मैं और थोड़ा सा रोटेट कर लेता हूँ एंड फिर इसका जो कलर है उसे मैं सेट कर दूंगा डार्कर टोन पे कुछ ऐसे।
तो इससे हमें हाइलाइट्स और शेडोज़ मिल जाती है शूज़ के लिए, जिससे वो काफ़ी ज़्यादा मतलब फ्लैट नहीं दिखता। अभी थोड़ा देख रहे हो आप, उसमें डेप्थ आ गई है। So this is really nice I think, कुछ ऐसे। सो, अगर मैं बिफोर एंड आफ्टर आपको बताऊँ, so this is before and this is after. देख रहे हो कैसी हल्की सी एक डेप्थ आ रही है, which looks very very nice और काफ़ी अच्छे से ब्लेंड हो रहा है। सो, यही टेक्निक यूज़ करके मैंने ये शूज़ बनाया था। और सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है ये शेडो। आप देख रहे हो कि ये शेडो जहाँ पर शूज़ फ्लोर के पास है वहाँ पर शेडो ज़्यादा है, और जैसे ही वो फ्लोर के ज़्यादा ऊपर जा रहा है वहाँ पर शेडो कम है। तो इससे मैंने कैसे बनाया तो वो भी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर मैंने ऐड किया एक एलिप्स टूल, इस तरीके से एक शेप बना लिया। फिर मैं जाऊँगा फिल में, ऐड करूँगा एक लिनियर ग्रेडियंट, इसे मैं यहाँ पर मूव कर लेता हूँ और इस पॉइंट को यहाँ पर, ठीक है। और इसका जो कलर है वो मैं सेट कर दूंगा ब्लैक पर। ओपेसिटी मेक श्योर करना है कि ज़ीरो पर हो, और इस कलर को मैं सेट कर दूंगा कुछ ऐसे। एंड फिर हम इस लेयर को सिलेक्ट करेंगे, जाएंगे इफेक्ट्स में और ऐड करेंगे एक लेयर ब्लर, और फिर इसकी जो इंटेंसिटी है वो मैं बढ़ा दूंगा, जिससे एक अच्छा सा शेडो बन जाएगा। क्योंकि ऑलरेडी हमारा जो बैकग्राउंड है वो काफ़ी ज़्यादा ब्लैक है, तो इससे मैं थोड़ा सा ना थोड़ा सा लाइट कर देता हूँ ताकि जो शेडो हम क्रिएट कर रहे हैं वो दिखे अच्छे से। एंड यहाँ पर कुछ ऐसे, तो देख रहे हो कि कितनी ज़्यादा अच्छी और रियलिस्टिक शेडो हमें यहाँ पर देखने मिल जाती है। ओपेसिटी को भी कम ज़्यादा कर सकते हो, फिर यहाँ पर जाकर जो ग्रेडियंट पॉइंट्स है उनको भी आप एडजस्ट कर सकते हो कुछ ऐसे। तो एक बहुत ही हाई क्वालिटी शेडो और बहुत ही एक्यूरेट शेडो हमें देखने मिल जाती है। तो इसी तरीके से ये जो मिड सेक्शन है वो मैंने क्रिएट किया था। सिंपली फिर टेक्स्ट टूल सेलेक्ट करके यहाँ पर टेक्स्ट वगैरह ऐड कर दिया। अगेन इंटर फॉन्ट ही लिया है मैंने पूरे डिज़ाइन में, एंड दैट्स ऑल। और फिर मैंने क्रिएट किया ये रोटेटिंग सेक्शन, मतलब जो ऐसा बताता है कि ये जो शूज़ है वो रोटेट होगा, थ्री डी में है बट ऐसा है नहीं, but just as a supporting element मैंने यहाँ पर ऐड किया है। तो वो कैसे ऐड किया है वो मैं आपको बताता हूँ अभी। यहाँ पर एलिप्स लिया मैंने, यहाँ पर एक शेप बना लिया कुछ ऐसे, और मुझे फिल नहीं चाहिए तो फिल को निकाल देंगे, हमें चाहिए बस स्ट्रोक। स्ट्रोक को हम सेट कर देंगे अराउंड 1.5 या 2 के आसपास सही होगा। फिर मैं यहाँ पर जाकर ऐड करूँगा एक रेडियल ग्रेडियंट, ठीक है, और इसे मैं कर दूंगा ग्रे कलर। स्ट्रोक्स को थोड़ा बड़ा कर लेंगे जिससे हमें दिखे कि क्या हो रहा है यहाँ पर। और फिर इस पॉइंट को मैं इस तरीके से मूव कर लूँगा ऊपर और इसे मैं मूव कर लूँगा नीचे। ऑल राइट, इस पॉइंट को भी हम लोग थोड़ा सा पास ले लेंगे।
कुछ ऐसे प्लेस कर देता हूँ अभी के लिए और इसे मैं ब्लैक कर दूंगा और जो स्ट्रोक है उसे भी हम काफ़ी कम कर देंगे। यहाँ पर इसे सेट कर देंगे अराउंड वाइट पर और इसे ब्लैक पर रख के इसकी ओपेसिटी पूरी कम कर दूंगा और फिर यहाँ से मैं इसे एडजस्ट करने की कोशिश करूँगा कुछ ऐसे। और फिर इस पॉइंट को जैसे ही मैं दूर लेके जाऊँगा तो कुछ ऐसे हमें शेप जो है वो दिखने मिल जाएगा। इसे मैं थोड़ा सा रोटेट करूँगा प्रॉपरली, ओके। एंड फिर अगर मैं इसे कम ज़्यादा करता हूँ तो इस तरीके का शेप जो है वो हमें देखने मिल जाता है। And that's it, that is how I created this particular shape. और इस पर बस फिर मैंने सर्कल ऐड करके दो ट्रायंगल ऐड कर दिए जस्ट टू इंडिकेट कि एक बटन है वैसा। फिर हमने कौन सा सेक्शन क्रिएट किया है देखते हैं। फिर हमने क्रिएट किया ये जो बॉटम सेक्शन है, इसे भी बनाना बहुत ज़्यादा ईजी है। सिंपली मैंने जो शूज़ का पीएनजी है वो ऐड किया, उसके नीचे उसका एक डुप्लीकेट ले लिया और उस पर ऐड कर दिया layer blur with thirty percent of the blur और ओपेसिटी सेट है let's set this to fifty, जिससे ये ग्लास वाली फील दे रहा है। और उसके पीछे भी मैंने एक छोटा सा शेप ऐड कर दिया जिसमें बेसिक कलर्स और फिल और स्ट्रोक ऐड किए हुए हैं। यहाँ पर आप प्रॉपर्टीज़ जो है वो देख सकते हो, बहुत ही सिंपल है। फिर यहाँ पर एक आइकन ऐड कर दिया with plus and a circle, and फिर जाके मैंने ऐड कर दिया उनमें एक शूज़ और कुछ डिटेल। सो इस तरीके से हमारा ये जो पूरा डिज़ाइन है वो रेडी है। तो जैसा कि आपने देखा कि ब्रेकडाउन मेथड के थ्रू काफ़ी सिंपल स्टेप्स में मैंने ये पूरे डिज़ाइन को बनाया है, बट जब हम ऐसे छोटे-छोटे स्टेप्स को कंबाइन करते हैं एक साथ तो हमारा जो पूरा फाइनल आउटपुट है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा बन जाता है। और यहाँ पर मैंने इसका एक ये डार्क वर्जन है, मैंने इसका एक लाइटर वर्जन भी बनाया है। मैं इसको डिलीट कर देता हूँ, इसे क्लोज करके इसे ऑन कर दूंगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये लाइटर वर्जन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखता है। और हाँ, और एक चीज़ मैं भूल गया, यहाँ पर पीछे मैंने नाइकी का टेक्स्ट जो है वो ऐड किया था, मैंने शायद इसे हाइड रखा है तो उसे अनहाइड कर देता हूँ इस तरीके से। या so boom, there we have our design, looks very professional I think. So इसी तरीके से आप अपने Figma में बहुत ही इंटरेस्टिंग डिज़ाइंस बना सकते हो। मैंने website UI design पे बहुत सारे और भी Figma के tutorials बनाए हुए हैं, उसकी प्लेलिस्ट की लिंक मैं दे दूंगा, तो आप जाके उन्हें चेकआउट कर सकते हो। So that is a wrap guys, I hope आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो यार वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, और मैं आप लोगों से मिलूंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए take care and always stay raw, stay creative, peace out.